शांति की राह क्या है? सिंपल। जब हम सहनशील होंगे, जब हम क्षमा करेंगे, तो automatically there'll be peace of mind and peace all around us. क्या होता है कि हम जब बाहर जाते हैं, ट्रिप पे जाते हैं, हमें हर चीज़ अच्छी लगती है, सब नया चीज़ देखते हैं आपका, वहाँ की प्रकृति, लोग सब अच्छे लगते हैं। पर हमने देखा है कि हम सहनशील हैं बाहरी चीज़ों के लिए, हम सहनशील हैं पशुओं के लिए, पर जब ये मनुष्यों के ऊपर बात आती है तो हम सहनशील नहीं हैं। हमें उनकी छोटी-छोटी बातें परेशान करती हैं और फिर हम टोका-टाकी करते हैं जो लोगों को पसंद नहीं है। हमें चाहिए कि हम लोगों के गलत व्यवहार को, गलत बात को इग्नोर करें, क्षमा करें, सहनशील हों। तब आप देखेंगे कि दुनिया हमारे चारों तरफ बहुत सुंदर हो जाएगी। चयन किसी और को नहीं करना, अपनी ज़िंदगी की पीस के लिए चयन हमें खुद करना है। और ये दो प्रिंसिपल्स हैं, तो याद रखिए, मनुष्यों के प्रति हमें सहनशील और क्षमा का भाव रखना है। जिनके साथ हम अधिकांश समय गुजारते हैं, उन मनुष्यों के जाने अनजाने में अगर गलत व्यवहार हो जाए तो हमें भूल जान, भूल जाना है, क्षमा करना है। इसका उत्तर यही है कि सहन करना और वास्तव में उस व्यवहार पर पूर्ण विराम लगाना है, क्योंकि यदि हम सहनशील नहीं होंगे, गलत व्यवहार वाला खेल हमें निरंतर परेशान करता रहेगा। कहने का भाव यह है कि जीवन व्यवहार में किसी की कही गई बातों को अपने मन पे लगाना नहीं है और उसके बदले में अपनी तरफ से कुछ कहें भी नहीं, तो ये कलेश खत्म हो जाएगा। जहाँ बोलना है अगर वहाँ हम चुप रहोगे तो हमें कीमत चुकानी पड़ेगी, जहाँ हमें चुप रहना है वहाँ बोलोगे तो बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। तो आपने अगर पीस ऑफ माइंड चाहते हैं तो आपको क्षमा और सहनशीलता अपनानी पड़ेगी।